दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा Vivo phone की setting को फुल reset कैसे करते हैं। अगर आपके Vivo phone की setting में कुछ गड़बड़ हो गई है और आप अपने मोबाइल की setting को reset करना चाहते हैं, ऑल reset करना चाहते हैं, तो आप एक क्लिक में कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको अपने ओप्पो फ़ोन की settings में आ जाना है। settings में आने के बाद ऊपर में सर्च बार मिलेगा। अब यहाँ पर आपको सर्च करना है reset. जैसे आप सर्च करेंगे तो आपको ऊपर ही setting मिल जाएगी, reset ऑल settings. इसे आपको ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर आप देखेंगे reset ऑल settings. अगर आपको इस तरह से setting नहीं मिल रही है तो मैं आपको दूसरा तरीका बता देता हूँ। आपको अपने Vivo की फ़ोन की settings में आना है। नीचे यहाँ पर आप देखेंगे सिस्टम, यहाँ पर आपको सिस्टम setting को ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे reset ऑप्शन, ये setting को आपको ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे reset ऑल settings, यहाँ पर आपको इसे ओपन कर लेना है। इसके बाद नीचे आपको यहाँ पर reset ऑल settings पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके मोबाइल का जो स्क्रीन लॉक है वो आ जाएगा, आपको इसे अनलॉक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे फिर से आपको यहाँ पर reset ऑल setting का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल की ओनली setting reset हो जाएगी Vivo phone की। आपकी कोई भी फाइल डिलीट नहीं होगी, कोई भी वीडियो फोटो डिलीट नहीं होगा। मोबाइल की setting को reset करने के बाद आपका मोबाइल स्विच ऑफ होगा, स्विच ऑन हो जाएगा, यानी कि मोबाइल रिस्टार्ट होगा। इस तरह से आप किसी भी Vivo phone की setting को फुल reset कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप Vivo phone को अपडेट करना चाहते हैं न्यू वर्जन में तो फिर आप ये वाला वीडियो जरूर देखना। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो कमेंट में नाइस वीडियो जरूर लिखना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।